किसान साथियों, ये बाग पाँच साल पुराना है, जिसमें हम इस बार चौथी फसल लेंगे सर्दियों की। ये है कृपाल सागर का ताइवान पिंक का बाग। हमने इसमें ये निश्चय किया था कि हम सर्दियों की फसल लेंगे, लेकिन जैसा पहले मैंने बताया था कि इसमें हमारे जो कार्यकर्ता थे गलती से उन्होंने पानी दे दिया। पानी देने के फलस्वरूप इसमें नए कल्ले आ गए। कल्लों से मेरा मतलब होता है ये नई शाखाएं, और जब नई शाखाएं आती हैं तो एक दो तीन पर मैंने बताया था कि ये नई कलियां आ जाती हैं। जब मैं कलियां कहता हूं उसका मतलब ये होता है जो लौंग होती है, जिनसे फूल बनता है और फिर अमरूद आएगा। जब मैं कल्ले कहता हूं तो उसका अर्थ होता है कि ये नई बड्स, ये जो ये निकली है ये नई बड्स, यानी नई शाखा का सर्जन होता है। तो एक बार मैंने सोचा कि मुझे इसमें यूरिया का स्प्रे करा देना चाहिए। जब मैंने इस पूरे बाग को घूमकर अच्छी तरह देखा तो मुझे लगा कि अभी इसमें ये कलियां शुरू हुई है और इन्हें खिलने में कम से कम 25 दिन का समय लगेगा। और आज है 12 तारीख, तो हमें ठीक 18 दिन बाद इसकी कटिंग करनी पड़ेगी और तब तक फूल तो बिल्कुल भी नहीं आएंगे, जबकि ये कलियां ही बनती रहेंगी। तो मैंने क्या किया कि सबसे पहला काम किया कि यहाँ पर मैंने पूरी सफाई करवाई। इसमें बहुत कुछ घास था जो आप देख रहे हैं, उस घास को मैंने साफ किया। मेरे पास ऑप्शन भी था कि मैं इसमें कोई हर्बिसाइड का यूज करूं। किसान साथियों, आपको पता है कि मैं व्यवहारिक खेती करता हूं और जिसे मैं कहता हूं एक कदम जैविक खेती की ओर। जैविक खेती क्या है इस पर मेरा थोड़ा अलग मत है, जिसे मैं आपके साथ धीरे-धीरे साझा करूंगा। तो मैंने इसकी सफाई कराई, ब्रश कटर से कराई और कुछ औरतों को इसमें लगाया, उनसे मैंने इसकी सफाई करा ली। अब मेरा पूरा बाग बिल्कुल साफ सुथरा है। अब इसमें हम क्या करेंगे कि हमने ये निश्चय किया है कि हम इसमें यूरिया का स्प्रे नहीं करेंगे। तो हम इसमें एक बार यहाँ पर और इसमें थोड़ा ताव देने के लिए हम इसमें टीलर चलवाएंगे ताकि ये मिट्टी नीचे से निकल जाए और इसमें सोलराइजेशन हो जाए। जब एक तारीख आएगी मैं दिखाऊंगा कि इसकी कटिंग किस प्रकार करनी है। आज मैं आपको एक पौधे की कटिंग कर बताऊंगा और वे सब तैयारियां बताऊंगा जिससे कि जो लोग एक तारीख से दस तारीख तक मई में कटिंग करना चाहते हैं वो सब इनकी तैयारी कर लें। ये वीडियो चार दिन बाद आएगी, आपके पास प्रचुर समय होगा और आप फिर आराम से अपनी कटिंग कर सकते हैं और सर्दियों की फसल को सुव्यवस्थित कर सकते हैं।
पहला काम, आप अपने खेत में अगर बारिश हो गई या किसी वजह से पानी आ गया तो इसमें जुताई करिए, रोटावेटर लगाइए या उसके बाद टीलर लगाइए, ताकि उसका सोलराइजेशन हो और पौधों को ये लगे कि हमें पानी नहीं मिल रहा है, जिसे हम ताव कहते हैं। दूसरा काम ये कराइए कि उनके जो नीचे है, ये जो नीचे की जगह है जिसे हम कहते हैं कि उनके कैनोपी के नीचे है जहां पर खाद लगता है, उसकी सफाई कराइए। ये हुआ दूसरा काम। तीसरा काम होगा कि जो खाद की मात्रा है उतने खाद का प्रबंधन कर लीजिए, चूंकि आपके पास अभी 15 से 20 दिन है, उसका प्रबंधन कर लीजिए। चौथा काम, जो मैं कटिंग कर रहा हूं, एक पेड़ की दिखाऊंगा, उसके अगर कोई सवाल हो तो आप उनका निराकरण करिए और उनका पता करिए कि जिससे कि आप जब कटिंग करने खेत में जाएंगे आपको कोई समस्या ना हो। तो आइए, जो चार चीजें हैं इनमें से दो मैंने बता दी है कि एक जुताई करवाइए और दूसरी सफाई कराइए। अब शुरू करते हैं तीसरी बात कि कटिंग कैसे करेंगे और कहां से करेंगे। उसके बाद हम बताएंगे कि खाद कितना लगाना है और कहां लगाना है। आइए शुरू करते हैं तीसरा काम कटिंग का। किसान साथियों, जो पिछले साल की कटिंग थी वो देखिए यहाँ से की गई थी, और जो यहाँ से कटिंग करी थी तब ये शाखाएं निकली थी, इन पर अमरूद आए थे। अब हमें क्या करना, ताइवान पिंक की एक खासियत है कि आप एक साल पहले तक की भी कटिंग कर सकते हैं। तो इसमें दो काम कर सकते हैं, आप इसको यहाँ से काट सकते हैं, यहाँ से काट सकते हैं, और ये जितनी भी ये शाखाएं हैं, ये जो पुरानी वाली हैं, इन सबको हटा दीजिए और आपके इसमें नए कल्ले आएंगे। आपको इनकी बिल्कुल सफाई करनी है और आप ये भी कर सकते हैं कि इसे यहाँ से हटा दें, यहाँ से भरपूर कल्ले आएंगे इसमें और उन कल्लों पर भरपूर अमरूद लगेंगे। अब आपको इस प्रकार ये कटिंग करनी है और जितने भी ये निकले हुए हैं, जो सकर्स हैं और जो नए कल्ले हैं, इन सबको हटा देना है इस प्रकार से। जो पेंसिल से आकार की कम है उनको काट देना है और इस प्रकार पौधे का आकार छोटा करना है। जो नीचे हैं एक फुट तक के, उनको बिल्कुल नहीं रखना है। ये देखिए, ये मैं हटा रहा हूं और यहां से इनको हाफ कर देना है कि आपका अगर अमरूद आए तो आप इसको ये सहन कर सके। ये देखिए, ये वाला देखिए, मैं इसे यहाँ से हटाऊंगा तो यहाँ पर अमरूद आएंगे तो इनको सहन कर सके। जो ये हैं छोटे हैं, इन सबको हटाना है आप। दूसरा क्या करना है कि जो सूख गई हैं, जो शाखाएं लगभग सूख गई हैं, उनको हटाना है। जैसे ये सूख रही है, ये भी सूख रही है, तो हम इसको यहाँ से छोटा कर देंगे इस प्रकार से। आप देखते रहिए और मैं कर रहा हूँ। कोई बहुत, जैसे ये टूटी हुई शाखा है, इनको अवश्य हटाइए, नहीं यहाँ से बीमारी आएगी आप।
इसको हटा दीजिए, इसको यहाँ से काट दीजिए। ये कार्य आपको एक मई से पहले बिल्कुल भी नहीं करना है और एक मई से भी ये ध्यान रखना है कि आपके क्षेत्र में बारिश कब शुरू होती है, क्या आपके पास प्रचुर मात्रा में पानी है तभी करना है। आसपास अपने जो साथी हैं जिनके बाग हैं उनसे भी विचार विमर्श कर सकते हैं कि हमारे क्षेत्र में कब कटिंग होती है। एक मई से होती है, आप एक मई से करिए। अगर वो पंद्रह मई से होती है तो पंद्रह मई से करिए। अगर कटिंग करने में समय है और आपके यहाँ ये लौंग निकली हुई है तो आप यूरिया का स्प्रे सबसे पहले कर दीजिए, नहीं तो आपके ये कलियाँ फूल बन जाएंगी। तो मेरा जो ये क्षेत्र है पंजाब का, यहाँ पर हम एक मई से कटिंग करते हैं और 20 अक्टूबर के आसपास हम इसमें फल लेना शुरू कर देते हैं। उस समय भाव अच्छा मिलता है और इसका ये सही समय है। तो देखिए, मैं अब इसकी कटिंग करता हूँ और आप थोड़ा ध्यान से देखिए। इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि जो सूखी हुई हो और पेंसिल से बारीक शाखाएं हों उनको पूरी तरह से हटा दें और इसके पास से काटें। एक ध्यान ये भी रखना है कि ये शाखाएं बहुत घनी नहीं छोड़नी है, नहीं तो इतने कल्ले आएंगे कि पौधा बहुत घना हो जाएगा और फंगस की भी बीमारी आएगी। दूसरा, शाखा इस प्रकार रखनी है आपको कि अगर उस पर तीन चार अमरूद आ जाएं तो वो नीचे नहीं गिरेगी, यानी उसका बेस जो है वो मजबूत होना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखना है, इसलिए पतले वाली इनको शाखाओं को हटा। किसान साथियों, ये देखिए मैंने इसको कितना छोटा कर दिया है और इसमें दिखाऊंगा कि कितनी अच्छी प्रकार इसमें फल आएंगे। नीचे से कम से कम एक फीट छोड़ दीजिए। जितनी भी सूखी हुई टहनियाँ हों उनको अवश्य हटाएं, काट दें, और जो नए कल्ले निकले हैं उनको हाथ से हटा दें या कटिंग से कर दें। और जो ये शाखाएं हैं पेंसिल से बारीक जो शाखाएं हैं उनको हटा दें, जो पेंसिल या पेंसिल से मोटी उनको रखें और कम से कम आधी तक काट दें। और जहां पर बहुत अधिक शाखाएं हो जाएं तो वहां से कोशिश करिए कि कुछ कम शाखाएं रखें। इस बात का ध्यान कि जब कल्ले निकलेंगे तो वो एक दूसरे को क्रॉस न करें। किसान साथियों, मैं सिर्फ एक ही पेड़ की कटिंग कर रहा हूं क्योंकि अभी कटिंग का समय नहीं है, और ये आपके लिए है कि आप इसकी तैयारी कर लें। ये हुआ तीसरा काम। चौथा काम क्या हुआ कि ये हमारा बारह बाई छः पर लगा हुआ अमरूद का बाग है। अब इसमें हम चारों तरफ तो बनाने में हमारे को बहुत समय लगेगा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ तक हमने जुताई कर दी है, यहाँ से ये दो फीट दूर यहाँ पर, क्योंकि आप देखिए इसकी कनोपी यहाँ तक आती है, यहाँ पर हम गहरी नाली बनाएंगे, इस तरफ पूरी गहरी नाली बनाएंगे, इस तरफ भी बनाएंगे। जैसे ही इनमें फुटान शुरू होगी तो पौधा वानस्पतिक वृद्धि न ले, यानी वेजिटेटिव ग्रोथ ना जाए, तो हम केवल प्रति पौधे के हिसाब से 40 किलो गोबर का खाद हमारे पास इस समय 100 ट्रॉली बहुत अच्छे खाद की है जो मैंने आपको दिखाई थी बनी हुई। अगले 10 दिन में बहुत अच्छा खाद तैयार हो जाएगा। तो प्रति पौधा 40 किलो खाद, 2 किलो बोन मील डालेंगे हम इसमें, 200 ग्राम हम इसमें डालेंगे सागरिका, और कुछ हम डालेंगे इसमें करीब 50 ग्राम या 100 ग्राम ह्यूमिक एसिड पाउडर वाला आता है, हम वो डालेंगे। इतना सारा डालकर हम इसे बंद कर देंगे और हम इसमें फ्लड करेंगे, यानी पानी देंगे। और जैसे ही पानी देंगे तो पौधा समझ जाएगा कि ताव टूट गया है, और जो इसकी संचित एनर्जी है इसमें, उससे नए कल्लों का सर्जन होगा। 25 दिनों में कल्ले निकल आएंगे, अगले 25 दिनों में इसमें फूल आ जाएंगे। 50 दिन की पूरी साइकिल होती है। जो भाई बागवानी में नए हैं वो एक काम अवश्य करें, कटिंग के बाद कॉपर ऑक्सीक्लोराइड यानी कि COC 3 ग्राम प्रति लीटर का स्प्रे अवश्य करें, लेकिन शाम के समय 4 बजे के बाद या सुबह को 7 से 10 के बीच में। ये साथियों, ये थी मेरी एक प्रस्तुति कि इस साल सर्दियों की फसल लेने के लिए अभी से क्या तैयारी करनी है।
ये अवश्य कर लें।
4 तैयारी करिए और जब मैं एक तारीख को कटिंग करूँगा, इस बाग की फिर वीडियो दिखाऊँगा। अगर आपका कोई प्रश्न होगा तो मुझे कमेंट में बताएँ। हाँ, अगर उसका उत्तर मैंने यहाँ पर दे दिया है तो मैं हो सकता है उसका उत्तर न दूँ। आप मुझे व्हाट्सएप पर भी लिख सकते हैं double nine one zero double three six one three eight. लेकिन अगर आपने वीडियो पूरी देखी है तो मुझे पता चल जाता है कि इसके सवाल का उत्तर मैंने दे दिया। अगर मैंने उत्तर आपका नहीं दिया तो समझ जाइएगा कि या तो आपका सवाल इस वीडियो से इसका कोई संबंध नहीं है या मैं इसका उत्तर दे चुका हूँ। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।